हेलो दोस्तों ये वीडियो सीजन नाइन का लास पार्ट है और इसमें मैंने कवर किये हैं एपिसोड 13, 14, 15 और 16 वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बार आपको याद दिलाना चाहूंगी कि अगर आपके मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो कर लेंगे और जो पहले आइकोन है उसे प्रेस करना मन भूलेगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो उसके अपडेट में पढ़ जाएगी कोनी और हैंडरी लीडिया को वहाँ छोड़ कर जाने के लिए तयार नहीं होते और एक डिरेक्शन के और बढ़ जाते हैं डैरल पे उन लोगों को फालो करता है और उनके पीछे चला जाता है अगले सीन में विस्परर के कैम को दिखाया जाता है बीट तब ही जैरी को बाहर से आते हुए देखते हैं जैरी के शरीर पर कई जगे चोटों के निशान मौजूद थे जैरी थेटर के अंदर आकर एजिकल से मिलता है वो एजिकल को अप़ने उपर हमला करने वाले के बारे में बता देता है वो एजिकल को उस हमलावर का एक नोट में आ जाता है वो जैरी से अपने सभी फाइटर्स को तयार करने के लिए कहता है इदर हिल टॉप के रेजिडेंट्स वेयर की और रवाना हो चुके थे तारा और मेगना को रास्ते में पड़ा हुआ एक ट्री दिखाई देता है वो लोग बाकी लोगों के साथ उस ट्री को जाता है और बिल्कुल सेफ होगी इदर टैर्ल और कॉनी आपस में मिलकर एक प्लान बनाते हैं जिसके थूर वो विसपर्स और वाकर्स में फरक कर सकते थे वो अपने लिए एक गूची बिल्डिंग को चूस कर लेते हैं लीडिया उन लोगों को बताती है कि अलफा खुद केरॉल एजेकल को हाइवे मैं से बात करने के लिए कहती है और बाचीत का कोई रिजल्ट ना निकलने पर लड़ाई का सजेशन देती है एजेकल केरॉल की इस बात को मान लेता है इधर डैर्ल अपने सबी साथियों के साथ आफिस बिल्डिंग के अंदर पहुँच चुका कोनी डैर्ल को बताती है कि उन लोगों का ग्रूप उस बिल्डिंग के अंदर रह चुका है उन लोगों को वहां मौजूद कुछ सप्लाइस भी मिल जाती है इधर एजेकल और केरॉल अपने सबी साथियों के साथ हाइवे मैन की लीडर से मिलने के लिए पहुँच जाते है हाइवे मैन के लीडर का नाम ओजी था वो उन सब लोगों को एक साथ देखकर चौक जाता है इधेकल उन सबी लोगों से किंडम में होने वाले फियर में पार्टिसिपेट करने के लिए कहता है जिसे ओजी तुरंधी मना कर देता है ओजी अपने सबी आदमियों से इजेकल को बंदी बनाने के लिए कहता है वो जेकल के बतले किंडम के लोगों से कुछ सप्लाइस चाहता था केरॉल ने अपने आदमियों को पहले से ही चारा और फैला रखा था वो सबी लोग हाइवे मैन को चारा और से घेर लेते हैं ओजी और किंडम के लोगों के बीच में लड काथ खूश हो जाता है और वो कैरॉल की इस डील को मान लेता है इधर आफिस बिलडिंग में हैंनरी लीडिया के लिए एक स्पियर बनाता है और उसे वाकर्ण से लड़ने के लिए देदेता है लीडिया अपने लोगों को मारने की छुख नहीं थी वो उस स्पियर को वाप किसी भी आत्मी को जिन्दा नहीं रहने देगी डैरल उन दोनों को बाहर जाकर चेक करने के लिए कहता है इधर तारा और मेगना की ग्रूप के पास वाकर्स का एक छोटा सा हर्ट पहुँच चुका था तारा सभी को उन लोगों के हाथ पे अज़र रखते हुए अनमारने के लिए कहती है टैमी भी अपने बेबी को एक बॉक्स में बंद कर देती है और वाकर्स का सामना करने के लिए आ गया आ जाती है अरल एक वाकर का सामना करते हुए गायल हो जाता है तभी वहाँ पर highwayman का पूरा group आ जाता है वो लोग वहाँ माजूद सभी walkers को मार डालते हैं और तारा और उसकी group के लिए road को clear कर देते हैं इदर office building में Henry और Lydia बालकनी के अंदर खड़े हुए थे Lydia को तभी walkers का एक group office building के और आता हुआ दिखाई देता है Lydia को उसमें मौजूद whispers दिखाई दे जाते हैं वो इस पारे में Henry को बता देती है उन walkers के सबसे बीच में बीटा मौजूद था बीटा अपने सभी साती whispers को इदर उदर जाकर Lydia को डूढने के लिए कहता है तभी Darryl बालकनी में से उसके उपर arrow चला देता है और बीटा उसकी position देख लेता है सभी whispers walkers के साथ उस building के अंदर घुश जाते हैं वहाँ मौजूद barricades को देखकर वो लोग समझ जाते हैं कि उन लोगों को walkers से अलग करने के लिए ये किया गया था इधर Darryl लीडिया को ले जाकर अपने डॉक के साथ एक closet के अंदर बंद कर देता है हैंरी और कोनी दौना मिलकर whispers का सामना करने लग जाते हैं जो कि building में उपर तक आ चुके थे Darryl ने दर्वाजे की और crossbow का aim ले रखा था तभी बीटा अपने साथियों के साथ एक दर्वाजे को shield बना कर अंदर घुश जाता है वो सभी लोग मिलकर whispers का सामना करने लग जाते हैं इधर लीडिया को हैंरी के आवाज सुनाई देती है और वो डौक को बाहर निकाल देती है एक whisper के द्वारा हैंरी खैल हो जाता है तभी डेरिल का डौक आकर उस whisper के उपर हबला कर देता है लीडिया भी हैंरी की मदद करने के लिए वहाँ पर आ जाती है डेरिल और बीटा का आमना सामना होता है दौना में लड़ाई होने लग जाती है बीटा एक पर डेरिल को सौक के बलेट के उपर जुका देता है लेकिन डेरिल किसी तरह से मैनेज करके अपने आपको बचा लेता है डेरिल बीटा की चेस्ट पर नाइफ से वार करता है और वहाँ से बाहर निकल जाता है बीटा अपने नाइफ को बहार डिकालता है और वहाँ पर सभी लोगों को बताता है कि वो लीडिया को वहाँ पर लेने के लिए आया था डैरेल तभी चुपके से उसके पीछे आ जाता है और उसे अलिवेटर शाफ्ट के अंदर धक्का दे देता है इदर किंडम में हाइवे मैं तारा और उसको ग्रूप को लेखर आ जाता है वो इजेकल को बता देता है कि वो लोग अपनी ड्यूटी पूरी कर रहे है इजेकल तारा का किंगडम में वेलकम करता है और उन लोगों से डैरेल और हैंरी के पारे में पूसता है तारा को आश्र होता है कि डैरेल और हैंडरी अभी तक किंग्डम में नहीं पहुँचे थे वो इस बारे में जेकल से बात करती है इधर सभी विस्परर्स मारे जा चुके थे कोनी एक तरफ से वॉकर्स को निशाना बनाती है और बाहर जाने के लिए रास्ता तयार करती है टैरेल उन लोगों को अलेक्सेंड्रिया जाने के लिए सजेस्ट करता है क्योंकि हैंडरी बहुँच जादा घायल था और अलेक्सेंड्रिया उन लोगों के करीब था इधर बीटा को दिखाया जाता है जो कि एलिवेटर श्राफ्ट के अंदर गिर गया था बीटा को होश आता है और वो उटके खड़ा हो जाता है एपिसोड की शुरुआत एक फ्लेश पैक से होती है रिक को लाबता हुए कुछ दिन हो चुके थे और मिशान प्रेगनेंट थी मिशान ब्रिज के पास रिक की बाड़ी को ढून रही थी उसे वहाँ पर रिक का रिवॉलवर मिल जाता है मिशान की डैरल से मुलाकात होती है डैरल भी रिक को जगे जगे पर खोज रहा था वो मिशान को बताता है कि उसे भी रिक की बाड़ी नहीं मिली थी मिशान डैरल को अलेक्सेंडिया बापस लाट कर आने के लिए कहती है डैरल मिशान को क्लियर करता है कि वो कुछ ढूंड लेने के पाथ ही एलेकसेंडिया वापस लॉट कर आएगा एपिसोड एक बर फिर से प्रेजेंट में आता है मेशान रिक्की गन को क्लियर करके जुडित की बॉक्स में रख देती है एरन मेशान के पास आता है और उसे डैरिल के कुछ लोगों के साथ एलेकसेंडिया के बाहर आने के बारे में बता देता है मेशान एलेकसेंडिया के गेट पर आकर डैरिल से बात करती है वो लीडिया को पहचान जाती है और उसके बारे में डैरिल से बात करती है डैरिल मेशान को एशूर करता है कि वो अब उन लोगों के साथ है और हैन्री बहुत ज़्यादा घायल है इस मॉमेंट पर एक और फ्लेश पैक दिखाया जाता है मिशान अलेकसेंडर के बाहर माजूद एक स्ट्रेंजर को देखती है मिशान उस स्ट्रेंजर को पहचान जाती है वो उसकी बचपन की फ्रेंड जोसिलिन थी हैन्री को इंफर्मरी ले जाया जाता है जहां पर उसकी चोट में स्टिचेज लगा दिये जाते हैं डैनल मिशान को बताता है कि वो लोग जल्दी ही किंडम की और रवाना हो जाएंगे एक बार फिर से फ्लेश पैक दिखाया जाता है एक दिन जोसिलिन बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाती है वो मिशान को कहती है कि उसे अपने लोगों के पास जाना है मिशान उसे कमफर्ट कराने की कोशिश करती है और उसे उनके बारे में बूस्ती है बात में दिखाया जाता है कि मिशान, कैप्रियल, रोशिता और यूजीन जोसिलिन की बताई हुई लोकेशन पर पहुँच आते है उन्हें वहाँ पर बहुत सारे बच्चे मिल जाते है एपिसोड प्रेजेंट में आता है मिशान लेडिया को क्लियर करती है कि उसने बहुत चीजें ऐसी की है जिसके लिए वो सोचना भी नहीं चाती मिशान लेडिया को कहती है कि अगर वो अलेकसेंडिया को सेथ दिखना चाती है तो उसे अलेकसेंडिया को छोड़ कर चले जाना चाहे अगले सीन में डेरल और जुडित को दिखाया जाता है जो कि लेग के करीब बैठे हुए थे जुडित डेरल को कहती है कि उसने लीडिया की मदद करके बहुत अच्छा काम किया है और वो सभी लोग एक होकर विस्पर्स को हरा सकते है जुडित उमीद करती है कि अगर उसके डैड़ी उस वक्त वहाँ होते तो वो भी ऐसा ही करते एक बार फिर से फ्लैश पैक दिखाया जाता है अलेकसेंडिया में जुसिलिन के साथ मौजूद सभी बच्चे आ चुके थे वो सभी बच्चे जुडित और कम्यूनिटी के बच्चों के साथ बोनफायर को एंजॉय कर रहे थे अगले सीन में मिशॉन और जुसिलिन को दिखाया जाता है मिशॉन जुसिलिन के बच्चों की हंटिंग स्किल्स देख कर बहुत जादा इंप्रेस थी वो उससे उन सभी बच्चों की तारीफ करती है जुसिलिन मिशॉन को क्लियर करती है कि उसके बच्चे सब कुछ कर सकते हैं अगले सीन में फिर से प्रेजेंट को दिखाया जाता है रात में डेरिल, हैंरी और लेडिया किंग्डम के और जाने की तयारी कर रहे थे एरन और मिशॉन उन दोनों को गुडबाई कहने के लिए वहाँ पर मौजूद थे जुडित भी एक तरफ बैठी हुए इन सभी लोगों को देख रहे थी मिशॉन डेरिल को बताती है कि जुडित अभी भी उससे बहुत ज़्यादा गुसा है डेरिल मिशॉन को जुडित से बात करने के लिए कहता है और उससे सभी सच बताने के लिए कहता है वो मिशॉन को क्लियर करता है कि जुडित अब बच्ची नहीं रही है और वो सब कुछ समझने लगी है उन लोगों की जाने के पाद मिशान वहां माजूद सीवर के मेन होल कवर को देखती है जो की बोल्ट से सील्ड था रात में मिशान और अलेकसेंड्रिया के सभी रेजिडेंट अपने अपने बच्चों को बोनफायर के पास से लेने के लिए जाते हैं वो लोग दिखते हैं कि जोसिल्ड सभी बच्चों के साथ गायब है वो लोग अलेकसेंड्रिया में उन सभी लोगों की तलाश करते हैं उन लोगों को पैंटरी में एक रेजिडेंट मरा हुआ मिलता है पैंटरी को जोसिलेन और उसके किट्स ने पूरी तरह से खाली कर दिया था मिशान को वहां माजूद बलड के कुछ फूटप्रिंट्स दिखाई देते हैं वह उन फूटप्रिंट्स को फॉलो करती हुई सीवर के में होल तक पहुँच जाती है उसे सीवर का में होल खुला हुआ दिखाई देता है एपिसोड एक बार फिर से प्रेजेंट में आता है मिशान अपने बच्चों के साथ डिनर पर पैठी हुई थी जुडित कुछ भी खाने से मना कर देती है और अपने बैटरूम में चली जाती है मिशान को अगले दिन जुडित अपने रूम में दिखाई नहीं देती मिशान तुरंती नेगान के पास जाती है और उसे जुडित के बारे में पोस्ती है कि वो दोनों किस बारे में बात किया करते थे निगान मेशान को बताता है कि वो लोग जुडित के होमवक के बारे में रिक्की ब्रेवरी के बारे में और कार्ड के बारे में बात किया करते थे वो मेशान को सजेस्ट करता है कि उसे जुडित से बात करनी चाहिए निगान मिशान को बताता है कि जोडित मेगना के ग्रूप को अलेकसेंट्रिय। में ना रखने के मिशान के फैसले से बहुत ज़धा परिशान थी वो कार्ड की समानी सोचा करती थी वो लोगों की मदद करना चाहती थी विशान निगान के मूँ से ये सब सुनकर उसके उपर बहुत बुरी तरह से चिलाने लग जाती है विशान निगान को क्लियर करती है कि जुडित उसकी बेबी है निगान एक बार फिर से विशान को याद दिलाता है कि जुडित अब बड़ी हो चुकी है और वो अपने आसपस मजूद चीजों को समझने लगी है मिशान वहाँ से तुरंती अपनी घर के अंदर आती है वहाँ पर उसे जुडित का एक नोट मिलता है जिसमें उसने लिखा था कि वो अपने दोस्तों की मदद करने के लिए जा रही थी एपिसोड एक बर फिर से फ्लेश पैक में आता है डैरल और मिशान दोना विलकर जुडित और अलेकसेंडिया की बच्चों को खोजने लग जाते है मिशान जोसिलिन के उपर ट्रस्ट करने के लिए अपने आपको खोजने लग जाती है डैरल मिशान को क्लियर करता है कि लोग बहुत कुछ बदल चुके हैं और अफो लोग उन लोगों के बारे में जादा कुछ नहीं जानते हैं मिशान और डैरल को तभी वहाँ एक स्कूल के बाद जोसिलिन का एक बच्चा दिखाई दे जाता है वो बच्चा इन दानों को देखकर अंदर की और भागने लग जाता है मिशान और डैरल उस बच्चे का पीछा करते हैं मिशान और डैरल उस बच्चे का पीछा करते हुए बाकी बच्चों तक पहुँच जाते हैं तभी डेरिल के शोल्डर में एक एरो आकर लगता है। मिशॉन को लीनस हिट करके बिहोश कर देता है। डेरिल और मिशॉन थोड़ी देर बाद होश में आते हैं। उन दानों के हाथ एक पाइप से बंदे हुए थे। जोसिलिन मिशॉन और डेरिल को क्लियर करती है कि बच्चों को कभी भी सौफ नहीं होना चाहिए। उन्हें हर तरह से स्ट्रॉंग होना चाहिए। तभी कुछ बच्चे मिशॉन और डेरिल की पीट पर जलते हुए आईरन से एक्स का एक निशान बना देते हैं। उन लोगों की वहाँ से जाने के बाद मिशॉन और डेरिल किसी तरह से अपने आपको फ्री कर लेते हैं। वो दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में चले जाते हैं। हॉलवे में मिशॉन की मुलाका जोसिलिन से होती है। मिशॉन जोसिलिन से जुडित और अलेकसेंडिया की बाकी बच्चों के बारे में पूसती है। उन दोनों की आपस में बहस होने लग जाती है। तब ही वहाँ पर दो बच्चे आ जाते हैं। जैसेल इन उन्दोनों को मिशॉन को मारने के लिए कहती है और वहाँ से चली जाती है जीना मिशॉन की कटाना पक्ड़े हुए थी विशॉन के हाथ में एक पाइप था विशॉन उन्दोनों को क्लियर करती है कि वो उन लोगों को नुकसान नहीं पहँचाना चाती तबही Linkomes portion के उपर अटैइक कर देता है विषोन के स्टमक के उपर एक बहुत बड़ा कट लग झाता है मिशौन वहां जो में चिलाने लग जाती है वो अपनी कटाना उन लोगों से ले लेती है और बच्चे वहां से बाग मिशान को तभी वहां से बाहर निकलने का एक रास्ता दिखाई देता है, मिशान वहां से बाहर निकल जाती है, जोसिलिन एक वुडेन के प्लैंक को लेकर मिशान को मारने लग जाती है, मिशान किसी तरह से अपने आपको संभालती है और वो उठकर जोसिलिन को मार डालती है, मिशान वहाँ माजूद सभी किट्स को अपने साथ ऐलेकसेंडिया चलदे के लिए कहती है तभी वहाँ माजूद मिचैल चोकी जोसिलिन का साथी था सभी बच्चों को जुड़ेत और ऐलेकसेंडिया के बच्चों को मार देने का ओर्डर देता है मिशान तुरंदी उसको मार डालती है मिशान उन सभी बच्चों से वहीं पर उखने के लिए कहती है लेकिन वो सभी बच्चे मिशान के उपर अटेक करने लग जाते है और मिशान वहाँ मजूद सभी बच्चों को मार डालती है विनी वहाँ पर अकेली खड़ी रह जाती है और वो मिशॉन को देखकर एक और भाग जाती है तभी डैरेल मिशॉन के पास पहुँच जाता है जुडित तभी साबने मौजूद ट्रेलर में से बहार आती है और मिशॉन की गले लिपड जाती है इधर मिशॉन एलेकसेंडिया के बाहर पहुँच जाती है, उसे एक जगे पर जुडित मिल जाती है। वो जुडित के पास मौजूद सभी वाकर्स को मार ढालती है। मिशान और जुडित वहीं मौझूद एक लॉक्क्यों पर बैट कर बात करने लग जाते हैं मिशॉन जुडित को जोसिलिन के बारे में बता देती है वो बताती है कि उसने उन लोगों को बहुत अच्छा समझा था लेकिन उन लोगों की कारण ऐलेक्सेंडिया के लोग दिंजर में पढ़ गए थे मिशॉन जुडित को क्लियर करती है कि वो ऐलेक्सेंडिया के लोगों से बहुत प्यार करती है और वो उनको सेफ रखना चाती है जुडित मिशॉन इसे पूसती है कि क्या वो डेरिल, मैगी, केरॉल और किंग को प्यार करना बंद कर चुकी है मिशॉन की इस बात पर आश्रे करने पर जुडित उसे बताती है कि उसे उन लोगों की सेफटी के बारे में भी सोचना चाहिए मिशॉन और जुडित आपस में हग करते हैं एक और फ्लेक्श पेक दिखाया जाता है जहाँ पर डेरिल और मिशॉन तोना ही जुडित और अलेकसेंडिया के बाकी बच्चों को लेकर अलेकसेंडिया पहुच चुके थे Alexandrians अपने अपने बच्चों को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं एक बार फिर से प्रेजेंट में आते हैं Michon Judith के सामने एड़्पेट करती है कि अब वो उन लोगों की सेफटी के बारे में भी सोचेगी Michon और Judith दोना ही गिंडम के और रवाना हो जाते हैं रास्ती में वो लोग Daryl, Coney, Henry और Lydia को भी अपने साथ ले लेते हैं ये सबी लोग Alexandria तक पहुच चुके थे उन दोनों को बाहर छिपे हुए दो Whispers देख लेते हैं और वो दोनों इन बातों को Alpha को बताने के लिए चले जाते हैं एपिसोड की शुरुआत में एक फ्लेश बैक दिखाया जाता है एक कपल घूमते घूमते हिल्टॉप के सामने बहुत चुका था पुलोग हिल्टॉप में रहने लग जाते हैं अब एक पर फिर से प्रेजिंट में आते हैं वो कपल वोडन क्राफ्ट की कई चीज़े तयार करता है और वो उन चीज़ों को एक गाड़ी में डाल लेते हैं और किंग्टम में होने वाले फियर में जाने के लिए तयार हो जाते हैं रास्ते में उन लोगों को Alpha पकड़ लेती है और मार डलती है Alpha उस वोमेन के स्कैल्प को निकाल लेती है नेक्स सीन में किंग्डम को दिखाया जाता है इजेकल वहाँ माजूद सभी लोगों को रेक, कार्ल और जीजस की सपने के बारे में बताता है उन लोगों का सपना सभी कमिनिटीज को एक करने का था किंग्डम में माजूद सभी लोग सेलिबरेट करने लग जाती है तभी मेशान डैरिल के साथ वहाँ पर पहुँच जाती है कैरॉल हैंरी को देखके बहुत खुश होती है इजेकल मेशान को फेयर में आया हुआ देखकर बहुत खुश हो जाता है तारा लीडिया को लोगों की ग्रूप के साथ देखकर अपसेट हो जाती है और वो डैरिल से इस बारे में बात करती है सभी लोग थेयर्टर के अंदर पहुच जाते है मिशान उन सभी लोगों को क्लियर करती है कि अलेकसेंडिया अब उन लोगों की हैट करने के लिए पूरी तरह से तयार है मिशान उन लोगों को क्लियर करती है कि लीडिया अब उन लोगों के साथ अलेकसेंडिया में ही रहेगी तारा मिशान की ये बात सुनकर फिर से अपसेट हो जाती है तारा को डर था कि एलफा को जब लीडिया के बारे में पता चलेगा तो हिल्टॉप के साथ अलेकसेंडिया भी टिंजर में आ जाएगा विशान तारा को याद दिलाती है कि पहले वो सब भी एक दूसरे से अंजान थे और उन लोगों को एक दूसरे के उपर ट्रस्ट नहीं था और धीरे धीरे वो लोग एक दूसरे के उपर ट्रस्ट करना सीख गये थे इसलिए उन्हें लीडिया के उपर भी ट्रस्ट करना होग तारा हिल्टॉप के बारे में सोचकर बहुत ज़्यादा डर रही थी, विशॉन उन सभी को कुछ फाइटर्स को हिल्टॉप भीज़ दिने के लिए सजेस्ट करती है, एजेकल कम्यूनिटीज का चार्टर वहाँ पर लेकर आता है, तारा एजेकल और केरॉल उसके उपर साइन कर देते हैं, विशॉन एलेकसेंड्रिया की और से गैब्रियल को उस चार्टर के उपर साइन करने के लिए कहती है, फियर शुरू हो चुका था, हैंडरी लीडिया के साथ फियर खुमता है, एजेकल उन दोनों को रात में होने वाले मूवी शोग को अटेंड करने की याद दिलाता है, लिउ कैल्डन को अपने साथ स्टेश शो करने के लिए इन्वाइट कर लेता है, इधर कैली और कोनी बहुत टाइम बाद आपस में मिलते हैं, तोना एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं, मिशान जिदी को अपने फर्स्ट क्रूप के साथ हिल्टॉप त पसंद करते हैं, लीडिया उन लोगों की इस बात को सुनकर उनकफरडेबल हो जाती है, इसी बीच डेरिल, कैरॉल और मिशान कुछ लोगों को लेकर हिल्टॉप की और रवाना हो जाते हैं, जंगल में उन लोगों की मुलाकात उजी और उसके ग्रूप से होती है, उन लोगों को उस गाड़ी के आसपस कोई भी बॉडिस दिखाई नहीं देती, कैरॉल, डेरिल, मिशान और युमिको उसमें मौजूद लोगों की तलाश में जंगल में अंदर की और चले जाते हैं, मेगना बाकी बचे हुई लोगों के साथ हिल्टॉप की और रवाना हो जात इधर डेरिल और उसके ग्रूप पर कुछ वॉकर्स अटाइक कर देते हैं, वो उन सभी वॉकर्स को मार डालते हैं, तब ही उन लोगों को चारों और से विस्परर्स घेड़ लेते हैं, बीटा उन लोगों के सामने आ जाता है, और उन सभी लोगों को अपने वैपन्स के अंदर पहुच चुकी थी, योजीन सभी कम्निटीज को कनेक्ट करने के लिए वहाँ पर रेडियो पार्ट सिखटे कर चुका था, योजीन रोशिता के साथ मिलकर वहाँ पर रेडियो कम्मिनिकेशन सेटप की तयारियां कर रहा था, हैंडरी लेडिया के पास आता है और उसे बताता है कि वो उसे पसंद करने लगा है, हैंडरी लेडिया को केस करता है, हैंडरी लेडिया को मुवी थेटर में अपने लिए एक सीट रिजर्व करने के लिए कहता है, और वहाँ से पाइप की लिकेस ठीक करने के लिए चला जाता है, इधर एजेकल का सामना एलफा से हो जाता है, एलफा जैकल को बताती है कि वो एलेकसेंड्या को बिलॉण करती है, और उसका नाम डैबो रहे एलफा जैकल को फेर के बारे में बताने के लिए कहती है, इदर लेडिया अकेली बैठे हुई हैनरी का वेट कर एलफवा उन सबी लोगों को बताती है कि वो रोड पर मुसीबत में फस गई थी उसके हाथ में खून लगा हुआ एक चाकू था में शौन एलफवा को वार्ण करती है कि अगर उसने लीडिया को नुकसान पहँचाने की कोशिश की तो सभी कम्मिनिटीज उसके खिलाफ लड़ाई करेंगी एलफवा में शौन को क्लियर करती है कि वो लीडिया की बिल्कुल भी परवा नहीं करती है एलफवा एक शौर्टगन निकालती है और डेरिल को अपने साथ आने के लिए कहती है एलफवा डेरिल को लेकर एक क्लिफ के उपर खड़ी हो जाती है वहाँ से डेरिल को वाकर्स का एक हर दिखाई देता है जिनके बीच में विस्पर्स भी मौजूद थे एलफवा डेरिल को क्लियर करती है कि उन लोगों की बनाई हुई कम्यूद एक मजाख है और डेड की दुनिया में डेड बनकर ही जीना पड़ता है एलफवा डेरिल को वार्ड करती है कि इस वक्त तो उसके सबी दोच सेफ हैं लेकिन अगली बार उन लोगों ने उसके एरिया में आने की कोशिश की तो वो सबी वाकर्स को उनकी कम्यूद इडिज का रास्ता दिखा देगी जब एलफा लीडिया के पास थी एलफा लीडिया को ट्रेटर बनने के लिए स्कॉल्ड करने लग जाती है लीडिया एलफा को क्लियर करती है कि जिन्दकी जीने का यही एक तरीका है लीडिया एलफा को वहाँ से जाने के लिए कहती है और उसके वहाँ से ना जाने पर वो उसे चिलाने की धंकी देती है एक बार फिर से अपिसोड प्रेजेंट में आता है डेरिल एलफा से जानना चाता था कि क्या उसने लीडिया को मार दिया है एलफा डेरिल को क्लियर करती है कि उसने लीडिया को अभी तक नहीं मारा है लेकिन डेरिल जादा समय तक उसे अपने पास नहीं रख पाएगा एलफा डेरिल को वान करती है और वहां से चली जाती है एलफा कैम्प में लाट कर आ जाती है बीटा एलफा से लीडिया के बारे में पूसता है एलफा बीटा को वहाँ से जाने के लिए कहती है एलफा बीटा को कहती है कि वो अकेले रहना चाती है बीटा वहाँ से चला जाता है इधार एलफा की आँखों में आसुआ जाते है एक Whisperer Alpha को रोते हुए देख लेता है Alpha किसी के भी सामने अपने आपको वीक शो नहीं करना चाती थी वो तुरंती उस Whisperer को मार डालती है Daryl अपने सभी साथियों को लेकर Campsite के और लाटने लग जाता है रास्ते में उन लोगों को घायल सिदीग दिखाई देता है अपने पूरे क्रूप के साथ उस हिलके उपर पहुँच जाता है वो लोग वहाँ पहुच कर देखते हैं कि O.C., Alec, DJ, Frankie, Tammy, Rodney, Addie, Annette, Tara और हैंडी के हैड उन पाइक्स पर टंगे हुए थे फियर का एक और फ्लेश पे दिखाया जाता है जहां पर इन सभी लोगों को लोग ढूंड रहे थे और उन लोगों के बारे में एक दूसरे से पूचताच कर रहे थे केरॉल हैंडी के हैड को देखकर शॉक रह जाती है और बहुत जोरो से रोने लग जाती है टेरिल केरॉल को चुप कराने के लिए उसके पास जाता है सभी लोग किंडम लाट कर आ जाते है सिदीग वहां मौझूद सभी लोगों को अभी अभी हुए हाथसे के बारे में बताता है सिदीग बताता है कि अलफा ने उसे जिन्दा इसीले छोड़ा था जिससे कि वह अपने सामने होने वाली घटना को उन सभी लोगों को सुना चुके सिदीग उन लोगों को क्लियर करता है कि अलफा सभी कमिनिटीज को अलग करना चाती है सिदीग उन सभी लोगों को बताता है कि मरने वाले लोगों ने अपनी आखरी सास तक एफ़ा और विस्परस के साथ फाइट की थी और वो लोग एक शहीद की मौत मरे हैं थोड़ी समय बार डेरिल और लीडिया बॉर्डर के पास आ जाते हैं लीडिया हैंरी का दिया हुआ नेकलेस हैंरी वाले पाइक के पास रख देती हैं उन लोगों के वहां से मुड़ते ही बरफ किरने लग जाती हैं हैंरी के डेथ हुए कुछ मैदे बीच चुके थे किंग्डम की हालत बहुत बुरी तरह से खराब हो चुकी थी एजेकल तुफान के आने से पहले किंग्डम के सभी रेजिडेंट्स के साथ हिल्टॉप तक जाने की प्लानिंग बनाता है केरॉल हैंरी का कुछ समान अपने साथ पैक कर लेती है लाइडिया इस वक्त किंग्डम में ही मौजूद थी एजेकल कमनेटीज के चार्टर को पैक कर लेता है किंग्डम के सभी लोग एजेकल और कैरॉल के साथ किंग्डम को छोड़ कर हिल्टॉप की और रवाना हो जाते हैं रास्ते में युमिको विशौन को बताती है उन लोगोंने मैगी को बहुत सारे लेटर्स लिखे थे लेकिन मैगी का अभी तक कोई भी जवाब नहीं आया है और हिल्टॉप में इस वक्त लीड करने वाला कोई भी नहीं है तब ही उन सभी लोगों को कुछ दूर पर वॉकर्स का एक हर्ट दिखाई देता है एर्डन तुरंती लीडिया के पास आता है एर्डन एनिट के अचानक वी डैट से बहुत ज़्यादा दुखी था वो लीडिया को विस्बर्स के बारे में कुछ बाते कह देता है उसकी बातों से लीडिया बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है डेरिल तुरंदी आकर एल्डन को शान्त करवाता है लीडिया डेरिल को क्लियर करती है कि वो उनके लोगों के लिए प्राब्लम नहीं बनना चाहती जबकि डेरिल उसे समझाता है कि वहां के सबी लोग एक दिन उसे अपना लेंगे डेरिल के पास जाता है और उसे बताता है कि हैंडरी लीडिया को पसंद किया करता था और वो चाता था कि लीडिया उन लोगों के साथ ही रहे केरॉल डेरिल को कहती है कि वो जब भी लीडिया को देखती है उसे हैंडरी याद आ जाता है डेरिल केरॉल से पूसता है कि उसे डेरिल को देखकर क्या याद आता है केरॉल डेरिल को क्लियर करती है कि उसे डेरिल में वही दिखाई देता है ये कहते हुए केरॉल डेरिल के कंदे पर अपना हाथ रख देती है एजेकल दूर से केरॉल और डैरिल को देख रहा था वो उन दोनों को इस तरह से देखकर अनकंफर्टेबल हो जाता है तब ही जैरी जेकल के पास आकर उन लोगों को शेल्टर ढूनने के लिए कहता है क्योंकि तुफान बहुत ज़्यादा पास आ चुका था एलेकसेंडिया के हालत भी बहुत ज़्यादा खराब थी यूजीन, गैबरियल और रोशिता मिलकर प्लानिंग मनाते हैं कि वो एलेकसेंडियन्स को तीन ग्रूप में बाढ़ देंगे और उन सबी लोगों को एरन के और बार्बरा के हाउस के अलावा मीटिंग हाउस में शिफ्ट कर देंगे उन तीनों जगे अलेकसेंडिया के सबसे बड़े फायर प्लेसे थे गैबरियल और रोशिता दोनों ही मीटिंग हाउस में मौजूद थे तब ही वहाँ पर यूजीन आकर उन लोगों को आने वले तुफान के बारे में बताता है गैबरियल उन लोगों को सजेस्ट करता है कि उन लोगों को अब चर्च की और मूव कर जाना चाही क्योंकि वहाँ का फायर प्लेस उस जगे से ज़्यादा बढ़ा था ठर्ण बहुत ज़्यादा पर रही थी गैबरियल उन लोगों को निगान को भी चर्च के अंदर लाने की सलहा देता है इधा रोड पर डैरिल और केरॉल ने बहुत सारे वाकर्स को मार दिया था डैरिल अपने सबी ग्रूप के लोगों को आगे जाने के लिए कहता है और वो एजेकल के साथ अपने एरोस को वाकर से निकालने के लिए आगे बढ़ जाता है एजेकल डैरिल को आगे जाकर रोगता है और उसे कहता है कि वो हिल्टॉप में केरॉल के साथ नए सिरे से जिनकी शुरू करना चाता है और वो नहीं चाता कि डैरिल हिल्टॉप में उन लोगों के साथ रहे डैरिल एजेकल की इस बात का कोई भी जवाब नहीं देता और चुप-चाप उसकी और देखता रह जाता है इधर लीडिया पूरे गुरूप से अलग एक कार चली गई थी उसे वहाँ पर आइस में दबा हुए एक वाकर दिखाई देता है लीडिया अपने हाथ के गलोब को उठा कर अपने हाथ को वाकर के आगे कर दीती है वो इस तरह से सुसाइट करना चाहती थी तभी केरॉल लीडिया को इस तरह देख लेती है लीडिया केरॉल को वहाँ पर आया हुआ देखती है और वो चुपचाप उसे फॉलो करती हुई ग्रूप के पास पहुँच जाती है मौसम बहाँ ज़्यादा खराब हो चुका था बरफ बहुत ज़्यादा गिरने लगी थी मिशान उन सभी को लेकर रास्ते में पढ़ने वाली सैंचुरी में पहुच जाती है इधर अलेकसेंडियन चर्च के अंदर इखटे हो जाते हैं निगान वे उन लोगों के साथ था निगान वहाँ पर रोशिता को देखता है और उसकी लव क्वाडरेंकल को देखकर एक टॉंट करता है उसकी बात सुनकर रोशिता, यूजीन, गैब्रियल और सिदीक सभी एमबरेस्ट हो जाते हैं डेरिल ने जुडित को अपने डॉग का ध्यान रखने के लिए कहा था और जुडित को अप उस डॉग की बहुत ज़दा चिंता थी तभी यूजीन को किसी चीज की स्मेल आती है वो तुरंती सिदीक और गैब्रियल को फाइर प्लेस से हटने के लिए कहता है उन लोगों के हर्ते ही फाइर प्लेस में ब्लास्ट हो जाता है वो सबी लोग चर्च को अंसेब देखकर एरन की घर के और मूव करने की प्लानिंग करते हैं बहार बहुत जोरों का तुफान चल रहा था वो सबी लोग आपस में एक दूसरे को रसी से बान लेते हैं इधर डैरल और मिशान पूरे ग्रूप के साथ सैंचुरी के अंदर पहुँच चुके थे डैरल के पास जाता है केरल जंगल में डैरल और एचेकल को आपस में बात करते हुए देख चुकी थी वो उस बारे में डैरल से पूस्ताच करती है लेकिन डैरल उस वक्ट चुप रहता है केरल सस्पिशियस नसरों से डैरल के और देखती है केरल डैरल के सामने एडवेट करती है कि हैंडरी के जाने के पात वो पूरी तरह से तूट चुकी है डेरिल केरॉल को बताता है कि वो लीडिया को अपने साथ ले जाने के बारे में सोच रहा था और वो लीडिया का पूरा ध्यान रखेगा बाहर तूफान बहुत ज़्यादा तेज था फिशान उन सबी लोगों को बताती है कि उन्हें उसी वक्त उस चगे को छोड़ना होगा नहीं तो वो लोग उस चगे से कभी भी नहीं निकल पाएंगे क्योंकि उन लोगों के पास सप्लाइस बहुत कम थी वो सबी लीडर्स वहाँ के मैप को देखकर जाने वाले रूट का पता लगाते हैं उन लोगों का हिल टॉप का रास्ता एक फ्रोजन लेग के उपर से गुजर रहा था वो फ्रोजन लेग अलफा के बौडर के अंदर प प्रिट नहीं होने देगी उन लोगों का पूरा ग्रूप तयार होकर सेंचुरी को छोड़ देता है पूरा का पूरा ग्रूप विस्पल्स के बॉर्डर के करीब पहुच चुका था जहां पर उन लोगों को गड़े हुए स्पाइक्स दिखाई देते हैं इधर अलेकसेंड पूरा ग्रूप आगे बढ़ता है उन लोगों को कई जगे फ्रोजन वॉकर्स दिखाई देते हैं वो सभी लोग फ्रोजन वॉकर्स को मारते हुए आगे बढ़ते हुए फ्रोजन लेक तक पहुच जाते हैं डैरल देखता है कि लीडिया उस ग्रूप से मिसिंग है कैरॉल वहां वाजूद सभी लोगों को फ्रोजन लेक को पार करने के लिए कहती है और खुद लीडिया को ढूनने के लिए चली जाती है ग्रूप के लोग एक एक करके फ्रोजन लेक से आगे बढ़ने लग जाते हैं उस फ्रोजन लेक में कई वॉकर्स दबे हुए थे जो बाहर निकलना शुरू हो जाते हैं सभी लोग उन वॉकर्स को मारते हुए लेक में आगे की और बढ़ने लग जाते हैं इधर केरॉल लीडिया तक पहुच जाती है जो कि उस वक्त एक कैबिन में थी केरॉल के पूचने पर लीडिया उसे बताती है कि वो उस लेक को क्रॉस नहीं करना चाती थी क्योंकि उसके हिल्टॉप जाने से कुछ भी बदलने वाला नहीं था सभी लोग अपनों के खोने का कारण लीडिया को ही मानते थे लीडिया केरॉल को बताती है कि हैंडरी भी उसी के करण मारा गया था वो केरॉल से कहती है कि वो कायर है और वो अपने आपको नहीं मार सकती वो केरॉल से रिक्वेस्ट करती है कि वो उसे मार दे ताकि आने वाले समय में उसके कारण किसी और को किसी अपने को ना खोना पड़े कैरॉल तुरंदी लीडिया के और बढ़ते हुए एक वाकर को मार डालती है और लीडिया को क्लियर करती है कि वो वीक नहीं है केरो और लीडिया को बापस अपने ग्रूप के पास लेकर आ जाती है इधर निकान बर्फीले तुफान में जुडित को खोच रहा था तब ही उसे डॉग की आवाज सुनाई देती है निकान उस आवाज को फॉलो करते हुए जुडित तक पहुच जाता है निकान जुडित को अपने कंदे पर लाथ लेता है और डॉग की चैन अपने हाथों में पकड़ कर एरन के घर की और बढ़ने लग जाता है निकान जुडित को खोचते हुए खायल हो चुका था वो एक जगे जुड़ित को उतारता है और उसे अपना कोट पहना देता है निकान अपनी चोट के उपर एक पटी बानता है और वो जुड़ित और डॉप को लेकर एरन के घर की और चला जाता है इधर डैरेल अपने पूरे क्रूप के साथ मौर्णिंग के समय हिल्टॉप पहुँच चुका था और उस वक्त तक तुफान भी पूरी तरह से थम चुका था डैरेल हिल्टॉप के बाहर मौजूद एक फ्रोजन वॉकर को तोर डालता है उसी रात को डैरेल लीडिया को इंफॉर्म करता है कि वो उसके साथ अगले दिन अलेकसेंड्रिया की और जाने वाली है लीडिया डैरेल से हिल्टॉप को छोड़ने का कारण पूसती है लेकिन डैरेल उसे बताता है कि वो ये सब कहानिया उसे बात में सुनाएगा इदर केरॉल एजेकल के पास जाती है और उसे क्लियर करती है कि वो अब उसके साथ नहीं रह सकती और उसे बता देती है कि वो अगले दिन सभी लोगों के साथ अलेकसंड्रिया के और जाने वाली है केरॉल एजेकल को उसकी रिंग पापस देना चाहती थी लेकिन एजेकल उसे रखने के लिए कहता है एजेकल केरॉल को कहता है कि वो उसे हमेशा प्यार करता रहेगा अगले दिन मेशान, डेरिल, केरॉल और बहुत सारे किंडम के रेजिडेंट्स अलेकसेंड्रिया बहुँच जाते है मेशान वहाँ पर आरचे और जुडित से मिलकर बहुत खुश होती है और उन्हें हग करती है वो सबी लोग मिलकर इसनों से खेलने लग जाते है बात में मेशान नेगान से इंफर्मरी के अंदर मिलने के लिए जाती है मेशान नेगान को जुडित की जान बचाने के लिए थैंक्स कहती है नेगान मेशान और उसके ग्रुप के विस्पर्स की टेरिटरी को क्रॉस करने के बारे में सुन चुका था वो उस वक्त मिशौन की बहादूरी की तारीफ करता है अगले सीन में विस्पर्स के कैम को दिखाया जाता है बीटा एलफा के पास आता है और उसे कहता है कि उन लोगों का पैक बहुत समय से सब लोगों से अलग था और ये उनके लिए बहुत अच्छा हुआ है एलफा बीटा को क्लियर करती है कि वो आने बली सिच्चेशन के लिए तयार होना चाहती है और अपने आपको और इस्ट्रॉंग करना चाहती है एलफा बीटा के हाथ में एक फलॉक थमा देती है और बीटा उस फलॉक से उसकी आर्म के उपर मारने लग जाता है इदर हिल्टॉप से एजेकल जुडित से रेडियो पर बात करता है एजेकल जुडित को बताता है कि वो लोग अपने घर को खोच चुके हैं लेकिन उनके लोग अभी भी उनके साथ है एजेकल जुडित से बात करके वहां से चला जाता है तब ये रेडियो अपने आप बचने लग जाता है जिस पर एक आवाज पूछ रही थी कि क्या वहाँ पर कोई मौजूद था